हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। और जितनी भी हमारी फैमिली है, सबसे पहले तो मैं उनको 2022 इस नए साल की बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं। और यही मैं विश करूंगा कि आप सभी के जो टारगेट्स हैं वो 2022 में अचीव हों और आप सभी के लिए जो ये साल है ये बहुत अच्छा गुजरे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हों। तो चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक और Penny st के बारे में। ये जो Penny st है सिर्फ 0.56 पैसे मीन्स 50 पैसे का ये शेयर है। और ये शेयर ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इस शेयर में आने वाले समय में हमें और भी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल सकती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Shalimar Production Limited share के बारे में। इस वीडियो में हम इसके फंडामेंटल्स देखेंगे, इसकी बैलेंस शीट के बारे में एनालिसिस करेंगे और जो हमारा टारगेट है, जो मीन्स इसका आने वाले समय में जो इसमें स्टॉक में जो एक्शन देख सकता है उसके बारे में भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर मैं इसकी कल की परफॉर्मेंस की बात करूं तो कल आप देख सकते हैं इसमें अपर सर्किट हमें देखने को मिला है। पिछले पाँच दिन में भी आप यहाँ देख सकते हैं कंपनी साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा भागी है और सर एक दो दिन बीच में ट्रेडिंग हुई है, नहीं तो जो स्टॉक है वो लगातार हमें अपर सर्किट में ही देखने को मिल रहा है। वहीं एक महीने में बात करें तो आप देख सकते हैं एक महीने में लगभग साढ़े चौदह परसेंट के रिटर्न्स। अभी ये जो कंपनी है आप सभी को पता है, ये जो है मीडिया जो सेक्टर है उससे ये रिलेट करती है। और अभी जो मीन्स कोरोना का जो टाइम गुजरा है वो इस कंपनी के लिए और जो इससे इसके भी जो कंपटीटर है उनके लिए काफ़ी मीन्स ख़तरनाक रहा है। आप सभी को पता है इनके बिजनेसेस पर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट हमें देखने को मिला था। एक समय में कुछ बिजनेसेस को छोड़कर सभी बिजनेसेस पर हमें काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिला था। बट अभी चीज़ें नॉर्मल हो रही हैं क्योंकि अभी भी ओमिक्रॉन जो वायरस है उसका ख़तरा बरकरार है। लेकिन अब जिस हिसाब से वैक्सीनेशन की जो प्रोसेस है वो पूरी हो रही है तो कहीं ना कहीं इसके डर से जो दुनिया की जो इकोनॉमी है वो बाहर निकल रही है। तो चलिए सबसे पहले इस कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो ये पचपन करोड़ इस कंपनी का मार्केट कैप है। मीन्स ये माइक्रो कैप एक कंपनी है। 52 वीक हाई की बात करूं 0.72 कंपनी का 52 वीक हाई है। स्टॉक पीई 178 है। रिटर्न ऑन इक्विटी 0.06 है। फेस वैल्यू कंपनी की 1 है। अब आप कंपनी के जो अच्छी चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। कंपनी ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री है, ये अच्छी चीज़ है। स्टॉक ट्रेडिंग कर रहा है 0.54 टाइम इट्स बुक वैल्यू। अब सबसे जो मेन चीज़ है वो हमें देखनी होती है प्रॉफिट और लॉस, क्योंकि हम जब भी किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो हमें उसका जो प्रॉफिट और लॉस है और उसकी बैलेंस शीट है वो हमें ज़्यादा ज़रूरी देखनी होती है। तो सबसे पहले मैं मार्च 16 से मैं डाटा उठाता हूँ। मार्च 16 में कंपनी की नेट सेल्स आप देखिए पहले दो पॉइंट छियासठ करोड़ थी।
उसके बाद मार्च 17 में सेल्स डबल हुई 4.43, उसके बाद मार्च 18 में सीधा 10.15, देन मार्च 19 में 8.13, देन मार्च 20 आप सभी को पता है 4.86 कोरोना की एंट्री हुई और मार्च 21 में 4.47 करोड़। मीन्स अगर पिछले पाँच साल की मैं बात करूं तो कोरोना के टाइम को छोड़कर जो इनकी सेल्स हैं वो हमें अप ट्रेंड में ही नज़र आ रही हैं। उसके अलावा अब मैं प्रॉफिट की बात कर लेता हूं। नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं जी 2016 में 0.11 करोड़, then 0.03 crore, then 0.05 crore, then 0.01 crore. उसके बाद कोरोना में तो लॉस में गई कंपनी। उसके बाद दोबारा मार्च 21 में बाउंस बैक किया 0.06 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी को हुआ है। तो दोस्तों अगर मैं कंपनी के जिस हिसाब से देखिए आप ये जिस हिसाब से एक छोटी कंपनी है, आप लोगों को ये बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए कि जैसे मान लो अगर एक 55 करोड़ का जिसका मार्केट कैप है और जो जिसका शेयर प्राइस ही अभी 50 पैसे है, तो आप ये उससे एक्सेप्ट नहीं कर सकते कि इसका जो प्रॉफिट है वो करोड़ों में होगा या इसका जो ईपीएस है वो भी बड़ा अच्छा होगा। जिस हिसाब से छोटी कंपनी है उस हिसाब से अगर कोरोना के टाइम को छोड़ दें तो कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है और कंपनी की जो नेट सेल्स हैं वो भी लगातार बढ़ी हैं और प्रॉफिट भी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इनका अच्छा रहा है। और नो डाउट अब चीज़ें नॉर्मल हो रही हैं तो आगे चलकर जो इनका प्रॉफिट है उसमें हमें अच्छी खासे बूम देखने को मिल सकता है। आगे मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूं तो प्रमोटर्स 17.21 की होल्डिंग के साथ बैठे हैं, वहीं पब्लिक की 82.79% की इस स्टॉक में होल्डिंग बनी हुई है। अब मैं आपको इस कंपनी की जो बैलेंस शीट है, सेकंड जो हमारा बड़ा पैरामीटर है वो हम चेक कर लेते हैं। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के पास अगर मैं मार्च 17 में बात करूं 2.7 करोड़ के रिजर्व्स थे, then 2.75, then 2.76 crore, then 2.75, then 2.81 crore. Means slightly मैं दोबारा रिपीट करना चाहूँगा, आराम आराम से कंपनी के जो रिजर्व्स हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं। लॉन्ग टर्म बोरोइंग सबसे अच्छी चीज़ इतनी छोटी कंपनी में मुझे देखने को मिली है वो है लॉन्ग टर्म में कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्ज नहीं है और इन्होंने कोरोना का फेस भी देखा है, उस टाइम में भी कंपनी के को कर्ज उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। शॉर्ट टर्म में भी आप देख सकते हैं, पहले कंपनी पर कर्ज होता था बट अभी शॉर्ट टर्म में भी कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्ज नहीं है। उसके बाद हम बात करते हैं कैश और इक्विटी। कैश की बात देख लेते हैं। कैश कंपनी के पास 0.07 करोड़ का कैश कंपनी के पास अवेलेबल है। कंपनी के आप एसेट्स भी देख सकते हैं कि कंपनी के पास 105 करोड़ इम्प्रूविंग ग्रोविंग मोड में कंपनी के टोटल एसेट्स भी हैं। तो दोस्तों जिस हिसाब से जो ये कंपनी है इतनी छोटी ये कंपनी है और मीडिया सेक्टर में ये काम करती है। आप सभी को पता है मीडिया में कितनी दिक्कतें आई थी। जैसे बिजनेसेस हैं जो इनके, इनका जो पूरा बिजनेस है वो गवर्नमेंट के जो गाइडलाइंस हैं उनके ऊपर बेस्ड होता है। अगर मान लो कल गवर्नमेंट बोल दे कि आपको जो शूटिंग्स हैं, जो इनका काम है वो आपको बंद करना पड़ेगा या उसमें रेस्ट्रिक्शंस बढ़ा दे, तो तभी इनके बिजनेस पर इम्पैक्ट आ जाता है। बट उसके अलावा भी ये कंपनी मुझे, अगर मैं पर्सनली बात करूं तो मुझे इस कंपनी की चीज़ें जो सबसे अच्छी लगी वो है कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्ज नहीं है। लॉन्ग टर्म में कंपनी डेब्ट फ्री है, शॉर्ट टर्म में भी कंपनी के ऊपर कर्ज नहीं है। इसके अलावा कंपनी की ऑपरेटिंग जो प्रॉफिट है वो ग्रोइंग मोड में है, कोरोना को छोड़ दें अगर, और सेल्स भी कंपनी के लगातार बढ़ रही हैं और अभी जो कंपनी ने रिटर्न्स हैं वो भी अच्छे खासे कंपनी रिटर्न्स दे रही है। तो मेरे हिसाब से जिस हिसाब से छोटी कंपनी है, आप देख सकते हैं आप एक रुपये में इसके दो शेयर खरीद सकते हैं। और हर किसी के पास जो नए इन्वेस्टर्स भी होते हैं जिनके पास पूंजी बहुत कम है, अब मान लो कोई दस हज़ार रुपये लेकर मार्केट में आता है या पाँच हज़ार रुपये लेकर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहता है, तो मीन्स आप देख सकते हैं अगर वो कोई बड़ा शेयर खरीदेगा तो उसको वो एक दो क्वांटिटी ही खरीद सकता है, बट यहाँ वो अच्छी खासी क्वांटिटी उठा सकता है। और मेरे हिसाब से आप शालीमार प्रोडक्शन इसकी क्वांटिटी उठाएं, आपको कहीं ना कहीं ये मल्टीपल टाइम्स 2022 में रिटर्न्स दे सकता है, क्योंकि कंपनी के जो पैरामीटर्स हैं उनके अकॉर्डिंग बड़ा अच्छा मीन्स कंपनी में हमें जो इसका फ्यूचर है वो अभी दिख रहा है, क्योंकि धीरे धीरे जो चीज़ें हैं वो नॉर्मल होती हुई जा रही हैं। तो इन केस इन फ्यूचर 2022 में ये स्टॉक Penny st जो है ये ये अच्छा खासा मीन्स हमें प्रॉफिट जनरेट करके दे सकता है। तो आप बिंदास होकर इस शेयर को होल्ड करें और आपको अच्छा खासा रिटर्न्स आने वाले समय में दे सकता है। तो यहाँ से ये लगभग 10 गुना होने की इसमें कैपेबिलिटी है, तो आप आराम से इसको होल्ड करके प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस एक ये Penny st के बारे में मुझे आपको अपडेट देनी थी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।